हेलो, जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में ITI electrician fourth semester का जो एग्ज़ाम होने वाला है NCVT, उससे संबंधित टेस्ट सीरीज एक बनाया गया है, जिसमें आपको 50 क्वेश्चन प्रोवाइड किया गया है। और इस वीडियो में आपको 25 क्वेश्चन ही बताया जाएगा अगले अर्थात नेक्स्ट वीडियो में, अर्थात इसका ये Part 1 भाग है और Part 2 भाग में आपको 25 क्वेश्चन मिलेंगे और इसमें 25 क्वेश्चन, कुल मिला के 50 क्वेश्चन प्रोवाइड किए गए हैं, जो एग्जाम को देखते हुए ये क्वेश्चन बनाया गया है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप वीडियो को अंत तक देखेंगे। और इसका पीडीएफ फाइल दोस्तों यदि डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 पे। क्वेश्चन नंबर 1 दिया है कि आसमानी बिजली से लाइन की सुरक्षा करने वाले उपकरण को क्या कहते हैं। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन आपको परीक्षा में ज-, जरूर मिलेंगे। ठीक है, तो आसमानी बिजली से लाइन की सुरक्षा करने वाले उपकरण को क्या कहते हैं, तो इसे हम ए-, एक इंसुलेटर के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो हमारा ये ऑप्शन सही होगा, एक इंसुलेटर, तो ये आप, ये आपका सही होगा, एक इंसुलेटर। क्वेश्चन नंबर 2 है, अधिक क्षमता वाले गीजर कितनी पावर के होते हैं। देखिए तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अधिक क्षमता वाले पूछ रहा है, तो अधिक क्षमता वाले गीजर कितनी पावर के होते हैं, तो ये 4000 वाट के होते हैं। ठीक है, तो ये आपको 4000 वाट, तो ये ऑप्शन आपका सही होगा। तो आप ऐसे क्वेश्चन आप जरूर देखिए और इसको जितने ही बार आप रिपीट करना चाहें रिपीट कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम काफ़ी करीब है और ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, तो आप इसको हल करके ही आइएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है दोस्तों, दिया है कि निम्न तथा मध्य वोल्टेज के लिए ज़मीन से लाइनों की कितनी ऊंचाई होनी चाहिए। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका क्वेश्चन है और इसमें आपका ऑप्शन सामने दिया है 12 फुट, 16 फुट, 18 फुट और 20 फुट। ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका सही होगा 18 फुट। कितनी होना चाहिए ऊंचाई, तो 18 फुट होनी चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 है दोस्तों, लो वोल्टेज अधिकतम कितने वोल्ट तक होती है। ये लो वोल्टेज की बात करें, ठीक है, तो लो वोल्टेज अधिकतम मतलब अधिक से अधिक कितनी वोल्टेज तक होनी चाहिए, तो लो वोल्टेज अधिक से अधिक 220 वोल्ट होनी चाहिए। ठीक है, तो ये हमारा सही होगा 220 वोल्ट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5, भारत में 50 एचपी तक की 3 फेज मोटरें कितनी वोल्ट सप्लाई तक चलाई जाती है। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत में 360 से 420 तक हार्स पावर तक की चलाई जाती है। ठीक है, ये सॉरी 360 से 420 वोल्ट तक ये 50 एचपी की लाइनें चलाई जाती है हार्स पावर में, ठीक है। तो ये हमारा 360 से 420 वोल्ट सप्लाई तक चलाई जाती है। तो ये हमारा ये 360 से 420 वाला ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर छः है, दिया है कि क्रॉस आर्म पर फिट किए जाने वाले उपकरण को क्या कहते हैं। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे हम इंसुलेटर के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन सही होगा, इंसुलेटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात है, किस प्लांट के ऊष्मीय ऊर्जा का प्रयोग करके विद्युत उत्पादन किया जाता है। देखिए दोस्तों, मैंने दो तीन चैप्टर से ये क्वेश्चन कन्वर्ट किया है जो ITI 4th semester के एग्जाम में आने वाले हैं। तो दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को अंत तक देखिए, काफ़ी हेल्पफुल रहेगी ये वीडियो। तो इसमें आपका जो दिया है थर्मल पावर प्लांट, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका सही होगा। तो किस प्लांट की ऊष्मीय ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है, तो ये थर्मल पावर प्लांट विद्युत उत्पादन के लिए, ठीक है। आप ख्याल रखिए ऐसे क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों कि किस प्रणाली से प्रत्येक वितरण स्टेशन को दो तरफ से सप्लाई की जाती है। क्वेश्चन आप एक बार और देख लीजिए, दिया है कि किस प्रणाली से प्रत्येक वितरण स्टेशन को दो तरफ से सप्लाई प्रदान की जाती है। तो ये रिंग प्रणाली, ये जो रिंग प्रणाली है इसमें ये जो स्टेशन है इसमें दो तरफ से सप्लाई प्रदान की जाती है, ये रिंग प्रणाली में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ, ग्राइंडर मिक्सर की मोटर की स्पीड कितनी होती है। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन आपको थर्ड सेमेस्टर में भी प्राप्त हुआ होगा, ऐसे क्वेश्चन आपको मिले होंगे थर्ड सेमेस्टर में, लेकिन इस वीडियो में भी आपको एक ये क्वेश्चन मिला है। तो ग्राइंडर मिक्सर की मोटर की स्पीड कितनी होती है, देखिए तो इसमें जो आपकी स्पीड होती है बारह सौ आर पी एम होती है। कितने? बारह सौ आर पी एम। तो ये आपका ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर दस है, सर्किट में दोष उत्पन्न होने पर कौन सा उपकरण सर्किट को सप्लाई से अलग कर देता है? तो ये सर्किट ब्रेकर। देखिए दोस्तों यहाँ पर थोड़ा गलती हो गया है, यहाँ सर्किट ब्रेकर होगा, ठीक है, आप समझ सकते हैं जो सीबी होता है इसका पूरा नाम होता है सर्किट ब्रेकर। यहाँ से र सर्किट ब्रेकर लिखा गया है, लेकिन इसमें आपका सही होगा सर्किट ब्रेकर, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह, विद्युत केतली का हीटिंग एलिमेंट कितने वाट तक की क्षमता के होते हैं? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये कितने तक होते हैं? तो 350 से 450 वाट तक की क्षमता के होते हैं। तो ये हमारा ऑप्शन सही होगा।
क्वेश्चन नंबर बारह है दोस्तों, किन्हीं दो पोल या टावरों के बीच की आपसी दूरी को क्या कहते हैं? देखिए दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो जो बनाया था उसमें आपको ये क्वेश्चन मिला होगा, तो आप इसका आंसर ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि किन्हीं दो पोल या टावरों के बीच की आपसी दूरी को क्या कहते हैं। मैंने ये क्वेश्चन को उसमें भी बताया था कि ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपको परीक्षा में ज़रूर पूछेंगे, तो इसका आप जवाब ज़रूर बताइएगा। यदि आप उस वीडियो को देखे होंगे या रिपीट किए होंगे एक दो बार तो आपके माइंड पर ज़रूर वो क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो आप इसका आंसर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों कि किस प्रकार के पावर प्लांट में ईंधन के रूप में यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है? तो न्यूक्लियर पावर प्लांट में यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये हमारा you nuclear power plant में किया जाता है, तो ये ऑप्शन हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, दिया है दोस्तों कि यदि केबल का एक या एक से अधिक तार किसी कारण कट या खुल जाए तो उसे क्या कहते हैं? देखिए दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उसे हम ओपन सर्किट कहते हैं, अर्थात ओपन सर्किट दोष। तो हमारा जो ऑप्शन दिया है ओपन सर्किट बोर्ड, अर्थात ओ सी बी, ठीक है, ओ सी बी के नाम से जानते हैं, ठीक है, ओपन सर्किट ब्रेकर या दोष, ठीक है। तो ये हमारा सही होगा, ओपन सर्किट दोष। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों, दिया है कि पोल्ट्री फार्म में अंडे को कृत्रिम ऊष्मा प्रदान करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? देखिए दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये किया जाता है विद्युत इनक्यूबेटर का, तो ये हमारा ऑप्शन सही होगा, विद्युत इनक्यूबेटर। तो ये पंद्रह का हमारा विद्युत इनक्यूबेटर वाला ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है दोस्तों, दिया है कि जिस लाइन में विद्युत सप्लाई को ज़मीन से ऊपर पोलो या टावरों से लिया जाता है उसे क्या कहते हैं? देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका फोर्थ सेमेस्टर का है और ऐसे क्वेश्चन भी आपको परीक्षा में मिलेंगे। तो ये जो क्वेश्चन पूछा है इसका जो आंसर होगा ओवरहेड लाइन में, किसमें? ओवरहेड लाइन में, तो ये हमारा ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है दोस्तों, जब किसी प्रतिरोधक तार में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो उस तार द्वारा क्या उत्पन्न होता है? देखिए दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उसमें क्या उत्पन्न होगा? तो उसमें ऊष्मा उत्पन्न होगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा सही होगा। देखिए काफ़ी कंफ्यूज क्वेश्चन है, लेकिन इसका ऑप्शन आपको ये ऊष्मा वाला सही होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, दिया है कि यदि ओवरलोडिंग या किसी भी कारण से केबल के दो कोर बिना इंसुलेशन के आपस में स्पर्श हो जाए तो उसे क्या कहते हैं?
तो उसे हम शॉर्ट सर्किट दोष कहते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, दिया है कि किस प्रभाव के अंतर्गत आने वाले चालकों में धुंधली की बैंगनी रंग की चमक उत्पन्न होती है। तो ये कोरोना, जो कोरोना होता है उसके कारण होता है। तो ये हमारा जो दिया है कोरोना वाला ऑप्शन, ये ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 20 है दोस्तों, देखिए क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिया है कि 11 केवी से अधिक वोल्टेज पर कार्य करने के लिए किस सर्किट ब्रेकर का प्रयोग करते हैं। तो मैं, आप जानते होंगे कि सर्किट ब्रेकर कई प्रकार के होते हैं, जैसे आयल सर्किट ब्रेकर, ठीक है, air blast circuit breaker, oil circuit breaker, air circuit breaker, उपरोक्त सभी। इस तरह से आपको कई तरह के सर्किट ब्रेकर मिलेंगे। लेकिन इसमें आपको क्वेश्चन पूछ रहा है कि 11 केवी से अधिक वोल्टेज पर कार्य करने के लिए किस सर्किट ब्रेकर का प्रयोग करेंगे, तो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन सही होगा, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर। और ये जो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर है ये आपका ट्रांसफार्मर में भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है, आप ध्यान में रखिए क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 21 है कि बस बार की पतलियाँ किस धातु की बनी होती है। जो बस बार होती है उसकी पत्तियाँ जो होती है वो किस धातु की बनी होती है, तो वो शुद्ध तांबा और एल्युमिनियम, ये दोनों की बनी होती है। तो आप इसे ध्यान में रखिएगा, ठीक है, ये शुद्ध तांबा और एल्युमिनियम दोनों की बनी होती है। तो इसका ऑप्शन ये दोनों सही होगा, अर्थात जो आपका ये नीचे वाला ऑप्शन दिया है दोनों, अर्थात ऊपर वाला जो दोनों ऑप्शन है ये दोनों सही हो गए। क्वेश्चन नंबर 22, हीटिंग प्लेट किसकी बनी होती है? तो जो हीटिंग प्लेट होती है दोस्तों वो नाइक्रोम की बनी होती है। किसकी? नाइक्रोम की। तो ये हमारा ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, हीटिंग एलिमेंट टाइप ओवन में कितने वाट तक के एलिमेंट प्रयोग किया जाता है? तो 2500 वाट तक इसमें प्रयोग किया जाता है हीटिंग एलिमेंट, ठीक है। तो आप इसे भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है दोस्तों, दिया है कि विद्युत केतली में कितने कोर वाली अर्थ वायर का प्रयोग करना चाहिए। तो उसमें कितने अर्थ वायर का प्रयोग करना चाहिए? तो उसमें तीन कोर, तीन कोर वाले अर्थ वायर का प्रयोग करना चाहिए। तो हमारा ऑप्शन ये सही होगा, तीन कोर। क्वेश्चन नंबर 25 है दोस्तों, और इस वीडियो का आपको ये 25 लास्ट क्वेश्चन है, अगले वीडियो में भी आपको 25 क्वेश्चन मिलेंगे। तो इस वीडियो में आपको केवल 25 ही क्वेश्चन बताए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है कि निम्न तथा मध्यम वोल्टेज की लाइनों के लिए दो पोलों के बीच कितनी दूरी होनी चाहिए। ठीक है, ऊपर आपको क्वेश्चन आपको दिया गया है कि दो पोलों या के बीच जो दूरी होती है उसे किस नाम से जाना जाता है, इसे आपको कमेंट में बताना है। यदि आप नहीं भी बता पाते हैं तो अगले वीडियो में आपको पता चल जाएगा या आपको बता जाए दिया जाएगा। और जिनको नहीं मालूम है वो कमेंट बॉक्स में भी अपना राय दे सकते हैं, उनको भी बता दिया जाएगा कमेंट करके, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर जो 25 है ये सड़सठ मीटर, ठीक है, इसका आंसर आएगा सड़सठ मीटर। तो कितनी दूरी होनी चाहिए, तो सड़सठ मीटर तक होनी चाहिए। तो ये ऑप्शन हमारा सही होगा। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है। दोस्तों मैं डेली आपके लिए एक नई वीडियो प्रोवाइड करता हूं जो Electrician से संबंधित होता है। तो आप यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।